आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी MATHS, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो स्टूडेंट्स, हमें दिया गया है एक कक्षा में छात्रों का बुद्धि लब्धि प्राप्तांक इस प्रकार है कि बुद्धि लब्धि प्राप्तांक दिया गया है और छात्रों की संख्या दी गई है। अगर बुद्धि लब्धि प्राप्तांक 80 से 90 के बीच में बोला गया है तो छः छात्र हैं, 90 से 100 के बीच में 9 छात्र हैं, 100 से 110 के बीच में 16 छात्र हैं, 110 से 120 के बीच में 13 छात्र हैं, 120 से 130 के बीच में 4 छात्र हैं, 130 से 140 के बीच में 2 छात्र हैं। तो हमें बताना है 100 और अधिक बुद्धि लब्धि अंक प्राप्त करने वाले छात्रों की संख्या कितनी होगी। तो आप देखते हैं। तो देखिए, अगर हमें दिया गया है कि 80 से 90 के बीच में 6 है, 90 से 100 के बीच में 9 है, तो हम क्या करेंगे, इसके लिए एक अलग से टेबल बना लेते हैं। हम लिख लेते हैं यहाँ पर बुद्धि लब्धि प्राप्तांक और यहाँ लिख लेते हैं हम छात्रों की संख्या। तो देखिए यहाँ से क्या होगा, बुद्धि लब्धि प्राप्तांक के लिए हम क्या करेंगे, इसके लिए एक अलग से टेबल बनाएंगे। टेबल के अंदर देखिए हमें दिया गया 80 से 90, तो हम क्या करेंगे, सभी का जो पहले का लिखा गया है हम उसको उठा लेंगे यहाँ से। तो देखिए हम अगर हम 80 को उठाते हैं तो हम कह सकते हैं कि 80 के बाद वाले छात्र कितने आ जाएंगे, 6 आ जाएंगे, तो यहाँ 6 आ जाएगा। इसके बाद अगर बात करेंगे यहाँ से 90 के बाद वाले बात करेंगे तो हमारे पास 9 आ जाएंगे। फिर बात करेंगे 100 के बाद हमारे पास 16 आ जाएंगे। फिर उसके बाद करेंगे 110 के लिए हमारे पास 13 आ जाएंगे, 120 के लिए हमारे पास 4 आ जाएंगे, इसी प्रकार 130 के लिए हमारे पास 2 आ जाएंगे। तो देखिए ये हमारे पास छात्रों की संख्या आ चुकी है। अब हमें बोला गया है कि 100 और अधिक लब्धि वाले, यानी हमें क्या करना है, 100 को तो लेना ही है और इसके बाद वाले भी लेने हैं। तो हम क्या करेंगे, 16 को भी लेंगे, 13, 4 और 2 को जोड़ देंगे तो हमारे पास छात्रों की संख्या आ जाएगी। तो देखिए 16 प्लस 13 प्लस 4 प्लस 2, 16 और 13 हो जाएंगे 29, 29 और 4 हो जाएंगे 33, 33 और 2 हो जाएंगे हमारे पास 35। तो हमारी संख्या क्या आ जाएगी, 35। Option number 2 is the right answer.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।